प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा छः के hindi विषय के पाठ चार नीति के दोहे का हम लोग अध्ययन करने जा रहे हैं। आइए इसमें हम नीतिगत दोहों का अध्ययन करते हैं। उसके पहले हम लोग इस पाठ का उद्देश्य और जिनके द्वारा दोहा लिखा गया है उनके बारे में हम विचार करते हैं। दिए गए कबीर और रहीम के दोहों में आचार विचार संबंधी जीवन मूल्यों का हम वर्णन है। इस पाठ में कबीर और rahim das जी के द्वारा रचित दोहों का वर्णन है, जिसमें कुछ जीवन संबंधित, ज्ञान संबंधित चीजें हैं जिसका हम अध्ययन करेंगे। उसके पहले हम kabir das जी के बारे में संक्षेप में अवलोकन करते हैं, उनके जीवन चरित्र के बारे में। संत kabir das, kabir das जी का जन्म काशी में सन तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी के लगभग हुआ था। भक्ति काल के निर्गुण धारा के संत कवियों में kabir das का विशिष्ट स्थान है। रामानंद कबीर के गुरु माने जाते हैं। उन्होंने भक्ति विषयक रचनाओं के साथ ही समाज सुधार की कविताएं भी लिखी हैं। इनकी रचनाओं का संग्रह बीजक है। इसके तीन भाग हैं, साखी, शब्द, रमैनी। kabir das की मृत्यु सन 1518 ईस्वी के लगभग मगहर में हुई थी। बच्चों, अब हम लोग जो है kabeer ke dohon का अध्ययन करते हैं। दुर्बल को न सताइए, जाकी मोटी हार, मुई खाल की श्वास सो शार भसम होई जाय। kabir das जी कहते हैं कि हमें कभी किसी गरीब या कमजोर को सताना नहीं चाहिए। जाकी मोटी है, जिसके हृदय से निकली हुई बद्दुआ क्या करती है, उस व्यक्ति को क्षति पहुंचा सकती है, नष्ट कर सकती है। कैसे? जैसे मुई खाल की श्वास सो सार भस्म हुई, जैसे मरे हुए जीव के चमड़े के श्वास से, हवा से कठोर वस्तु लोहा जो होता है, सार माने लोहा, वो अभी क्या होता है, गल करके नष्ट हो जाता है। ठीक उसी प्रकार, अर्थात इस दोहे के द्वारा कबीर हमें यह सीख देते हैं कि कभी अपने से कमजोर को सताना नहीं चाहिए। मधुर बचन है औषधि, कटुक बचन है तीर, श्रवण द्वार है संचर, साल सकल शरीर। kabir das जी कहते हैं कि मधुर माने मीठी, वचन माने बाणी, मीठी बाणी औषधि माने दवा, मीठी बाणी औषधि के समान होती है, दवा के समान होती है। और कटुक माने कड़वी, कड़वी वाणी जो है तीर के समान कष्ट देती है। श्रवण द्वार भय संचरे साले सकल शरीर, ये दोनों प्रकार की जो वाणी है कानों के माध्यम से ही शरीर के अंदर प्रवेश करती हैं।
जाती हैं और पूरे शरीर को क्या करती है, बेधती है, अपना प्रभाव दिखाती है। बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलया को, जो दिल खो जाया पनो, मुझसा बुरा न को। kabir das जी कहते हैं कि बुरा जो देखन मैं चला, कि मैं इस संसार में बुरा देखने के लिए निकला कि देखे बुरा कौन है, अब बुरा न मिले आपको, लेकिन मुझे कोई बुरा व्यक्ति मिला ही नहीं। और जो दिल खोजा आपनो, जब अपने दिल में, अपने हृदय में, अपने मन के अंदर मैंने झांक कर देखा तो ये पाया कि मेरे जैसा बुरा व्यक्ति संसार में कोई है ही नहीं। प्यारे बच्चों, इन दोहों में जो कठिन शब्द है उसका अर्थ है साले माने बेदता है, औषधि माने दवा और कटुक माने होता है कड़वा। आगे के दोहे को देखते हैं। साधु ऐसा चाहिए जैसा सूप सुभाव, सार सार को गही रहे अथोथा दे उड़ा। kabir das जी कहते हैं कि साधु ऐसा चाहिए, साधु माने सज्जन, सज्जन ऐसा होना चाहिए जैसा सूप स्वभाव, जैसा सूप का स्वभाव होता है। सूप का स्वभाव कैसा होता है? kabir das जी कहते हैं सार सार को गही रहे थोथा देव, अर्थात सार माने जो उपयोगी है, जो महत्वपूर्ण है, सूप उसको क्या करता है, अपने पास रखता है। और जो थोथा अर्थात जो उपयोगी नहीं है, जो व्यर्थ है, बेकार है, व्यथा है, उसको क्या करता है, सूप अलग कर देता है, उड़ा देता है, बाहर कर देता है। वैसे ही सज्जन को होना चाहिए, किसी व्यक्ति की अगर अच्छाई है तो उसको ग्रहण कर लो और बुराई है तो उसको क्या करो, छोड़ दो, निकाल दो। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ हो, मालिसी चे सौ घड़ा, ऋतु आए फल हो। kabir das जी कहते हैं कि धीरे धीरे रे मना, कहते हे मन, कोई हे मनुष्य, अगर कोई काम धीरे धीरे करेंगे, क्रम से करेंगे तो सब कुछ संभव है, जो चाहोगे वो सब कुछ हो जाएगा। कैसे? ठीक उसी प्रकार जैसे माली सींचे सौ घड़ा ऋतु आए फल हो, जैसे माली क्या करता है, अपने पौधों को निरंतर पानी देकर सींचता रहता है, सैकड़ों घड़े पानी देता है, लेकिन उस पौधे में फल और फूल कब लगते हैं? जब उसका समय आता है, जब उसकी ऋतुएं आ जाती हैं तो उस पौधे और में क्या है, फूल और फल स्वतः लग जाते हैं। बच्चों, इस दोहे में जो कठिन शब्द है, थोथा माने व्यथा होता है, सुभाव माने स्वभाव या व्यवहार, सार माने उपयोगी। आगे बच्चों, अब हम इस नीत दोहे के अंतर्गत rahim das जी के बारे में अध्ययन करते हैं। तो थोड़ा सा rahim das जी का जीवन परिचय जानते हैं कि रहीम का जन्म सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी के लगभग हुआ था। इनका पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। अकबर के दरबार के नवरत्नों में इन्हें स्थान प्राप्त था। ये अरबी, फारसी था, संस्कृत भाषा के विद्वान थे। इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं रहीम सतसई, रास पंचाध्यायी। इनकी मृत्यु सन सोलह सौ छब्बीस ईस्वी में हुई थी। अब बच्चों, हम rahim das जी के दोहों का अध्ययन करते हैं। वे रहीम नर धन्य है, उपकारी पर अंग, बाटन वारे को लगे ज्यो मेहदी को रंग। rahim das जी कहते हैं कि वे रहीम नर धन्य है, वह मनुष्य धन्य है, वो मनुष्य बड़ा ही क्या है, सौभाग्यशाली है, जिसके जीवन में क्या है, उपकार करने का गुण है। कैसा? बाटन वारे को लगे जो मेहंदी के रंग। जैसे मेहंदी क्या होती है, मेहंदी एक श्रृंगार की वस्तु है, वह ऐसा पदार्थ है जो उसको बांटता है उसके हाथ में भी लग जाए तो अपना प्रभाव दिखाता है। वैसे ही मनुष्य जो उपकारी होते हैं वो अभी क्या होते हैं, धन्य है। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सूर, पानी गए न उबर, मोती मानुष चूर। rahim das जी कहते हैं कि रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब। rahim das जी कहते हैं पानी अर्थात सम्मान, व्यक्ति को अपना सम्मान बचा करके रखना चाहिए। बिना सम्मान के, बिना प्रतिष्ठा के व्यक्ति का कोई महत्व नहीं होता।
पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। यहां पानी शब्द का अर्थ मोती के लिए चमक होता है, मनुष्य के लिए उसका सम्मान होता है, और चूने के लिए उसका अर्थ क्या अर्थ है? जल होता है। बिना चमक, बिना कांति के मोती का कोई मूल्य नहीं होता है। बिना प्रतिष्ठा के समाज सम्मान के व्यक्ति का कोई महत्व नहीं होता है। और चूना जो होता है, अगर उसमें से जल का जल अगर नहीं है तो उस चूने का भी कोई महत्व नहीं होता है। इसलिए rahim das जी कहते हैं मनुष्य को अपना जो है सम्मान, प्रतिष्ठा, चरित्र बचा करके रखना चाहिए। बिना उसके सब क्या है? व्यर्थ है। रहीमन निज मन की बिथा, मन ही राखो गो। सुनी अठ लई है लोग सा, बाट न ले है को। rahim das जी कहते हैं कि रहीमन निज मन की बिथा। rahim das जी कहते हैं कि मनुष्य अपने मन का जो दुख है ना, उसको अपने मन में ही रखना चाहिए, किसी से कहना नहीं चाहिए। क्यों? कि सुनी अठ लई है लोग सब बात न लई है। क्योंकि अगर आप किसी से कहेंगे तो आपके दुख को सुन करके लोग आपका उपहास करेंगे, उस दुख को बांटने वाला कोई नहीं है। बच्चों, इस दोहे में जो कठिन शब्द है उसका अर्थ है बिथा माने व्यथा दुख, गोए माने छिपाना, बाटन वाले माने सील बट्टे पर पीसने वाला। आगे, जो बड़े न को लघु कह, नहीं रही मघट जाही। गिरधर मुरलीधर कह, कुछ दुख मानत नाही। rahim das जी कहते हैं कि जो बड़ेन को लघु कहे नहीं रहीम घट जाए। अगर कोई बड़ा व्यक्ति है, अगर उसे कोई छोटा कह दे रहा है तो उससे उसका सम्मान या कद छोटा नहीं हो जाता है। जैसे गिरधर मुरलीधर कहे कछ दुख मानत नहीं, जैसे भगवान श्री कृष्ण को कोई गिरधर कहता है, कोई मुरलीधर कहता है, भगवान को उसका कोई दुख नहीं होता है। समय लाभ सम लाभ नहीं, समय चूक सम चूक।
चतुरन चित रही मन लगी, समय चूक की हूँ। rahim das जी कहते हैं कि समय लाभ सम लाभ, कि समय के समान कोई लाभकारी नहीं है, हितकारी नहीं है। और समय के समान समय चूक समसूक, अगर समय अवसर मिला, अगर चूक गए, समय जैसा अगर चूक हो गया तो ऐसा कोई दूसरा चूक भी नहीं है। चतुरन चित रही मन लगी समय चूक की ही, जो चतुर लोग होते हैं, चित रहीमन लगी, जिनके मन में चतुरता होती है, rahim das जी कहते हैं समय चूक की हूँ, वह समय को चूकने का अवसर नहीं देते हैं। हुक माने कसक, ठीक बेटा, इस दोहे में जो हुक शब्द है उसका अर्थ होता है कसक। प्यारे बच्चों, मैंने इस पाठ में आपको कबीर और rahim ke dohon के भावार्थ को बताया। अब आगे जो है इसके अभ्यास प्रश्न पर चर्चा करेंगे।